पिछले क्लास में हम लोगों ने पावर जनरेशन के विषय में जाना था। पावर जनरेशन के संबंध में हम लोगों ने एनर्जी सोर्स के विषय में जाना था। और जहाँ तक एनर्जी सोर्स की बात है तो एनर्जी सोर्स मुख्यतः दो प्रकार के होते हैं, एक कन्वेंशनल एनर्जी सोर्स और दूसरा नॉन कन्वेंशनल एनर्जी सोर्स। और इसी के अंतर्गत हम लोगों ने विभिन्न प्रकार के पावर प्लांटों के विषय में जाना था, जहाँ पे हमारा पावर जनरेट होता है। अब जनरेटिंग पावर को उपभोक्ता तक पहुँचाने का जो प्रोसेस होता है, उस प्रोसेस को हम लोग पावर ट्रांसमिशन एंड डिस्ट्रीब्यूशन कहते हैं। तो आज का जो हमारा जो टॉपिक है वह पावर ट्रांसमिशन एंड डिस्ट्रीब्यूशन है। पावर ट्रांसमिशन और डिस्ट्रीब्यूशन में जनरेटेड पावर को जनरेटेड पावर को उपभोक्ता तक पहुंचाया जाता है और इस, इस प्रोसेस, प्रोसेस में, में पावर को विभिन्न विभिन्न चरणों में गुजारा जाता है। सर्वप्रथम अगर हम जनरेटिंग स्टेशन की अगर हम बात करें तो जनरेटिंग स्टेशन में हमारा पावर जो है उस वो ग्यारह हजार वोल्टेज पे वो जनरेट होता है। और चूंकि इंडिया का जनरेटिंग, जनरेटिंग पावर का जो स्टैंडर्ड वोल्टेज होता है वो हमारा ग्यारह हजार वोल्टेज होता है। इस वोल्टेज लेवल को ट्रांसमिट करने के लिए पावर ट्रांसफार्मर लगा करके वोल्टेज लेवल को इंक्रीज किया जाता है। जहां तक वोल्टेज लेवल का बात किया जाए, अगर हम इंडिया की अगर हम बात करें तो इंडिया में maximum transmit high transmit high voltage जो है वो 750 होता है, 750 किलो वोल्ट। लेकिन ट्रांसमिशन अभी तक इंडिया में संभव नहीं है। अभी तक जो मैक्सिमम इंडिया में जो ट्रांसमिशन ट्रांसमिट वोल्टेज जो हाई वोल्टेज पे हुआ है वो हमारा 400 किलो वोल्ट है और वो 400 किलो वोल्ट भी बहुत कम जगहों पे ही किया जाता है। जनरली ट्रांसमिशन वोल्टेज जो होता है वो हमारा 220 किलो वोल्ट तक होता है। तो जनरेटेड वोल्टेज को पावर ट्रांसफार्मर लगा करके वोल्टेज लेवल को हाई किया जाता है और वोल्टेज लेवल को हाई करने के बाद ये वोल्टेज लेवल हमारा इसको पावर ग्रिड में भेजा जाता है, पावर स्टेशनों में भेजा जाता है। और ये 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 सभी जो भेजने का जो हमारा जो ये प्रोसेस होता है ये फीडर के द्वारा होता है। ये हमारा फीडर के द्वारा होता है। फीडर हमारा क्या होता है? फीडर हमारा एक ऐसी युक्ति होती है जो अल्टरनेटर को स्टेप अप ट्रांसफार्मर या स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर से जोड़ता है। और ये जोड़ने के लिए हमारा या तो इंसुलेटेड कंडक्टर हो सकता है या तो हमारा नॉन इंसुलेटेड कंडक्टर हो सकता है, उसे हम लोग फीडर कहते हैं। तो जनरेटिंग स्टेशन से ग्रिड तक जो मेरा पावर जो ट्रांसमिट होता है, पावर को जो भेजते हैं, इस प्रोसेस को हम लोग बोलते हैं प्राइमरी TRANSMISSION। फिर पावर ग्रिड से, पावर ग्रिड में फिर से इस वोल्टेज लेवल को स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर लगा करके वोल्टेज लेवल को डाउन किया जाता है। मतलब 220 किलो वोल्ट को 33 किलो वोल्ट में वोल्ट में इसे ट्रांस, ट्रांसफर किया जाता है और इस वोल्टेज लेवल को पुनः कहाँ, सब स्टेशन में भेजा जाता है, सब स्टेशन में भेजा जाता है। पावर ग्रिड से सब स्टेशन तक जो भेजने का जो मेरा प्रोसेस होता है, इस प्रोसेस को हम लोग बोलते हैं सेकेंडरी TRANSMISSION बोलते हैं, इसको सेकेंडरी TRANSMISSION बोलते हैं। और सब स्टेशन से सब स्टेशन में पुनः ट्रांसफार्मर लगे हुए होते हैं और ट्रांसफार्मर, ट्रांसफार्मर में इस वोल्टेज लेवल को पुनः लो किया जाता है। और ये हमारा जो है 33 किलो वोल्ट से 11000 वोल्टेज तक डाउन किया जाता है, किसके द्वारा, ट्रांसफार्मर के द्वारा। और इस प्रोसेस को हम लोग प्राइमरी DISTRIBUTION बोलते हैं। और प्राइमरी DISTRIBUTION में यहाँ से हम लोग इस सप्लाई को नगर, उपनगर के क-, नगर, उपनगर आदि इंडस्ट्रियल क्षेत्रों में तथा मेन डिस्ट्रीब्यूशन केंद्रों में पावर को यहाँ से हम लोग सप्लाई करते हैं। अगर जनरली अगर बात करें, अगर इस प्रकार से भी इसको हम बात कर सकते हैं कि आप लोगों ने देखा होगा कि, कि हमारे शहर या गांव के आसपास के क्षेत्रों में एक पावर स्टेशन बना हुआ होता है, मतलब हमारा वो सब स्टेशन होता है। उस सब स्टेशन से, सब स्टेशन से फिर उस वोल्टेज लेवल को डाउन करके हमारे जनरली हम एक छोटा सा एक एग्जांपल देना आपको हम चाह रहे हैं, जो सभी लोगों ने लगभग लगभग देखा ही होगा कि हमारे गांव में, गांव हो या शहर हो, इसके आसपास में एक ट्रांसफार्मर लगे हुए होते हैं और उस ट्रांसफार्मर के बाद से ही हमारे घरों में सप्लाई होता है। तो मतलब उस ट्रांसफार्मर तक जो हमारा सप्लाई आता है वो भी, अ, ट्रांसफार्मर के प्राइमरी साइड में जो हमारा वोल्टेज लेवल इन होता है वो हमारा प्राइमरी DISTRIBUTION के अंतर्गत आता है।
ठीक है? और वो ट्रांसफार्मर और जो हम लोग घरों के आसपास में जो ट्रांसफार्मर लगे हुए होते हैं, वो हमारा डिस्ट्रीब्यूशन ट्रांसफार्मर होता है। तो डिस्ट्रीब्यूशन ट्रांसफार्मर पुनः क्या करता है कि उस 11000 वोल्टेज को 400 वोल्टेज के रूप 400 वोल्टेज में उसको कन्वर्ट करके वो सेकेंडरी सेकेंडरी वोल्टेज हमें देता है। जहाँ तक तो ये जो प्रोसेस कहलाता है, ये हमारा सेकेंडरी डिस्ट्रीब्यूशन कहलाता है। और उसके आगे हमारे हमारे जो, हमारे घरों तक जो सप्लाई जो आता है, इसको हम लोग बोलते हैं सर्विस लाइन बोलते हैं। और सर्विस लाइन के तहत हमारे, ये हमारा, ये सर्विस लाइन जो है, ये हमारा या तो ओवरहेड सिस्टम में प्रयोग करते हैं, या हम लोग अंडरग्राउंड सिस्टम में भी हम लोग प्रयोग करते हैं। <clears throat> इस प्रकार इस प्रकार हमारा जनरेटिंग स्टेशन से उपभोक्ता तक पावर को पहुंचाई जाती है। जहाँ तक जनरेटिंग स्टेशन की अगर हम बात करें तो जनरेटिंग स्टेशन में भी पावर का यूज़ किया जाता है। तो वो डायरेक्ट ही जनरेटिंग जनरेटिंग पावर को ही ट्रांसफार्मर में, स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर में भेजा जाता है और स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर में उसको स्टेप डाउन करके फिर वोल्टेज लेवल को, वोल्टेज लेवल को डाउन करने के बाद वो सप्लाई को कंपनी खुद भी यूज़ करती है, साथ साथ में वो उसका जो कॉलोनी होता है उसमें भी वो अपना सप्लाई देता है। इस प्रकार से हमारा पावर, जनरेटेड पावर को कंज्यूमर तक पहुँचाया जाता है। Thank you.